C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है संस्कृत कहानियों की श्रिंखला वातायनम वातायनम में आज सुनते हैं ये कारेकरम स्वपन भंगह किसी गाउं में एक भिखारी रहता था उसका नाम धनपाल था वह एक घर से दूसरे घर एक गाउं से दूसरे गाउं घूम घूम कर भीख मांग कर अपनी जीवी का चलाता था एक दिन भीख मांगने के लिए वो घर से निकला और किसी घर के सामने खड़े होकर आवाज लगाने लगा माताह माताह विख्षाम देहि रे धलपाल ग्रिहान माताह तव मंगलमस्तू अहो अयम भिक्षुकह अध्यपुनह भिक्षार्थम आग अच्छती भिक्षाम देहि माताह चिरम जिवतूते संततीहि संप्रती अन्यस्मिन कर्मणी व्याप्रतास मी अग्रे गच्छ भवतू माताह अग्रे गच्छामी अहो अध्यतू मया कीमपी दातव्यमासीत सुष्ठू समागतोयम भिक्षुकह असमे ददामी माताह भिक्षुकह ग्रिहान तव मंगलमस्तू रे भिक्षुकह भिक्षुकह आगच्छ शीग्रम आगच्छ मया शीग्रम गंतव्यम तुब्यम कीमपी दत्वा एवगमिश्यामी भिक्षाम देही आगच्छ शीग्रम आगच्छ भिक्षाम देही ग्रिहान ग्रिहान तव मंगलमस्तू सम्रिद्धिरस्तू चिरम जीवतू ते संतती अहू साम्प्रतम अयम्मे घटाह पूर्णो जाताह अधुना ग्रिहम गच्छावी एनम घटम नागदंते अवलंब्य अस्य धस्तात शयनम करो में अरे धनपालो धनपालो पया अध्यावधी नोक्तम यत्तम किमकरोशी दामो दर यता गालम अधिश्यमी साम्प्रतम व्याप्रितोस्मी अरे धनपालो कथम व्यस्ताह तुम नजानासी अहम अस्मी दामो दर रहा भवतु भवतु तुम नजानासी कस्मिन कार्ये हम व्याप्रिताह गच्छ यतेश्टम गच्छ इसके बाद प्रसन्नमन धनपाल अपने मन ही मन में सोचने लगता है अहूं यदा देशे दुर्भिक्ष वरिश्यती तदा अहम इमान तंडुलान विक्रिश्यामी अवश्यम प्रचुरम धनं प्राप्षामी ततह तेन धनेन अजाद्वयं क्रिश्यामी अहों अजाद्वयस्य विक्रिएन गोह क्रियनं क्रितं गवाम अजानाम चक्रय विक्रयाभ्याम धनिको हम संजाता हा अहो श्रमस्य फलं लब्धं ममव्यापा रहा उत्तरो उत्तरं वर्धते तराम गच्छता कालेन मनोरमया सुन्दरया एकया कन्यकया साकं मम उद्विवाह जाता हा इसके बाद अपने मन ही मन में धनपाल कलपना करता है और कलपना लोक में ही वो हो सुन्दर महल बनाता है कलपना लोक में ही उसका एक रमनी से विवाह होता है विवाह के पश्चात दोनों आनंद पूर्वक रहने लगते हैं यथा काल धनपाल के घर एक पुत्र का जन्म होता है धीरे धीरे पुत्र आठ वर्ष का हो जाता है अपने कलपना लोक में धनपाल ने देखा कि उसका आठ वर्षी पुत्र उसके पास आकर बोलता है पितह पितह मिश्टान्नम मांचा मी मैं मोदकानी देही तात मोदकानी देही अधुनाहं कार्येश्वती वव्याप्रितोस मी मोदकानी देही तात मोदकानी देही अहो भगनम में भिक्षपात्रम अन्नम सर्वं विकिर्णम अहो इस तरह धनपाल के पैर की ठोकर से खूटी में लटका हुआ उसका अन्न से भरा हुआ घड़ा फूट कर गिर जाता है और उसकी कलपना समाप्त हो जाती है उसका स्वपन तूट जाता है इस तरह कलपना में प्राप्त उसकी पत्नी कलपना में जन्म लिया उसका पुत्र स्वपन भंग की तरह नश्ट हो जाते है उसका कलपना में बनाया गया भवन भी नश्ट हो जाता है इसलिए कहा गया है कि केवल कलपना से जीवन नहीं चलता जीवन चलाने के लिए उद्यम करने की आवशकता होती है हमें यथार्थ में जीवन जीना पड़ता है और यथार्थ के लिए परिश्रम करना पड़ता है देखो कहा गया है उद्यमे नहीं सिद्ध्यंती कार्याणी नमनो रथै नहीं सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशंती मुखे म्रिगा स्वप्न भंगह अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम विशय सयोजन अनुसंधान एव मालेक प्रफेसर कृष्नी चंद्रत्रिपाथी डौक्टर रंजीत बिहरा भाषा शिक्षा विभाग N.C.E.R.T। कलाकार, डॉक्टर कृष्णी चंदर त्रिपाथी, डॉक्टर रंजीत बिहरा, डॉक्टर श्रेयांश द्विवेदी, गिरीश त्रिपाथी, धनश्री, प्रेर्णा और डॉक्टर बल्देवानन्द सागर धन्यंकन, बटिलेंग लिंग्डो और शानु मुक्सीम, निर्मान सयोग, गीतिका उनियाल और विमलेश चौधरी, निर्मान, निर्देशन और धनी संपादन, वंदना अरिमर्दन, तथा प्रस्तुति, CIET, NCERT